इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्राइब करें और बेल आइकन तपाएं रात उपस्तित उत्त पदेश के राजपाल स्रिमती आनंदिवन पटेल पुर्जावान और लोकप्रिय मुख्यमंत्री स्रिमान योगी आधितेनाज जी खारत मैं जपान के अमबेसेडर स्रिमान सुजू की शातोशी जी संस्त में मेरे सहियोगी राजा महुन सुजी काशी के सभी प्रबुद्ध जन और सम्मानित साथियों अभी अपने पीछे कारकम में मैंने कासी बास्यों से कहा था इस बार काफी लंबे समय बात आपके बीच आने का सोभागे मिला लेकिन बनारस का मिजाज मिजाज ऐसा है कि अरसा भले ही लंबा हो जाए दिकने शहर जब मिलता है तो भरपूर रस एक साथ ही भर करके दे देता है अब आप देखिए भले दीन ज़्यादा हो गए हो लेकिन जब काशी ने बुलाया तो बनारस वासियों ने एक साथ इतने विकास कामों की जड़ी लगा दी एक तरस से आज महादेव के आशिरबाद से काशी वासियों ने विकास की गंगा बहा दी है आज ही सेंक्रो करोड की अनेक योजनाओं का लोकारपन और सिरान्यास हुआ और अब यह दुद्राश कन्वेंशन सेंटर काशी का प्राचिन भैवाव अपने आधोनिक स्वरूप काशी के बारे में तो कहते ही है के बाबा की ये नगरी कभी थमती नहीं, कभी थकती नहीं, कभी रुकती नहीं विकास की नई उचाई ने काशी के इस स्वफाव को एक बार फिर सिद्ध कर दिया है कोरोना काल में जब दुनिया ठहर से गई, तब काशी सैयमित हुई, अनुशाचित भी हुई लेकिन स्रिजन और विकास की धारा अभीरल बहती रही काशी के विकास के आयाम, ये इंटरनेश्टन कोपरेशन एंड कन्वेंशन सेंटर, रुद्राख्ष् आज इसी रचनात्मक्ता का इसी गती सिल्ता का परणाम है, मैं आप सभी को, काशी के हर एक जन को, इस उपलब्दी के लिए हारदिक बधाई देता हूँ विशेश रुप से मैं भारत के परम मित्र जपान को, जपान के लोगों को, प्राइमिस्टर स्री शुका योशी हिदे को, और एमबेसेडर स्री सुजु की शातोशी जी को, बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और अभी हमें प्रधान मंद्री जी का वीडियो संदेश भी देखा, उनके आत्मिये प्रयासों से, कासी को ये उपहार मिला है प्राइमिस्टर स्री शुका योशी हिदे उस समय चिप केविडेट सेक्रेटरी थे तब से लेकर प्री एम की भूमिका तक लगाता वो इस प्रोजेक्ट में व्यक्तिगत रुप से इन्वाल्व रहे भारत के प्रती उनके इस अपने पन के लिए हर एक देश्वासी उनका आभारी है साथियों आज के इस आयोजन में एक और व्यक्ति है जिनका नाम लेना मैं भूल नहीं सकता जपान के ही मेरे एक और मित्र सिंजो आबेजी मुझे आद है सिंजो आबेजी जब प्रधानमत्री के तौर पर काशी आये थे तो रुद्राश के आइडिया पर उनसे मेरी लंबी चर्चा हुई थी उन्हाने तुरंद ही अपने अधिकारियों से इस आइडिया पर काम करने को कहा इसके बाद जपान का जो कल्चर है उनका गूर है चर्परिचित उनकी विशेस्ता है पर्फेक्शन और प्लानिंग इसके साथ इस पर काम शुरू हुआ और आज ये भव इमारत काशी की शोभा वड़ा रही है इस इमारत में आधुनिक्ता की चमद भी है और सांस्कृतिक आभा भी है इसमें भारत जपान रिस्तों का कनेक्ट भी है और बविश्च के लिए अनेकों संभावनाओं का स्कोप भी है मेरी जपान यात्रा के समय हमने दोनों देशों के रिस्तों में पीपल टू पीपल रिलेशन्स में इसी अपनेपन की बात कही थी हमने जपान से ऐसे ही सांस्कृतिक समन्द की रुपरेखा खीची थी मुझे खुशी है कि आज दोनों देशों के प्रयासों से विकास के सांथ साथ रिस्तों में मिठास का नया अध्याय लिखा जा रहा है काशी के रुद्राक्ष की तरह ही अभी कुछ हफ्ते पहले ही गुचरात में भी जापानी जेन गार्डेन और काईजेर एकेडिबिक अभी लोकारपन हुआ था जैसे ही रुद्राक्ष जापान की और से भारत को दी गई प्रेम की माला की तरह है बैसे ही जेन गार्डेन भी दोनों देशों के आपसी प्रेम की सुगन्द फ्यला रहा है इसी तरह चाहे स्ट्राटिजिक एरिया हो या एकोनामिक एरिया जापान आज भारत के सबसे विश्वस्निय दोस्तों में से एक है हमारी दोस्ती को इस पूरे एक शेत्र की सबसे नेचरल पार्टनर प्रसिप में से एक माना जाता है आधुनिक इंफ्रास्रक्चर और विकास को लेकर भी कई अहम और सबसे बड़े प्रोजेक्ट में जापान हमारा साजीदार है मुंबई अमदाबाद हाइश्पीड रेल हो दिल्ली मुंबई इंडस्टियल कोरिडोर हो या डेडिकेटिर फ्रिट कोरिडोर हो जपान के सहयोग से बन रहे ये प्रोजेक्ट निव इंडिया की ताकप बनने वाले है साथियों भारत और जपान की सोच है कि हमारा विकास हमारे उल्लास के साथ जुड़ा होना चाहिए ये विकास सर्वं मुखी होना चाहिए सब के लिए होना चाहिए और सब को जोड़ने वाला होना चाहिए हमारे पुरानों में कहा गया है तत्र अस्रू बिन्दू तो जाता महा रुद्राश प्रक्षकाह ममा अग्या महासिन सर्वे साम हित काम्या अर्थात सब के हित के लिए सब के कल्यान के लिए भगवान शीव की आंख से गिरी अश्रू बुन के रूप में रुद्राश प्रकट हुआ शीव तो सब के हैं उनकी अश्रू बुन मानों मात्र के लिए स्ने का प्रेम का प्रतिक ही तो है इसी तरह ये इंटरनेश्टल कन्वेंशन सेंटर रुद्राश भी पूरी दुनिया को आपसी प्रेम, कला और संस्कृति के जरिये जोडने का एक माध्यम बनेगा और काशी का तो बात ही क्या? काशी तो बैसे भी दुनिया का सबसे प्राचिन जिवन शेहर है सीव से लेकर सारनात में भगवान बुद्ध तक काशी ने अध्यात्म के साथ साथ कला और संस्कृति को सद्यों से संजो कर रखा है आज के समय में भी तबला में बनारस बाच की शैली हो ठुमरी, दादरा, ख्याल, तप्पा और धुरुपद हो धमार, कजरी, चहिती, होरी येसी बनारस की चर्चीत और विख्यात गाइन से दिया हो, सारंगी और पखावज हो या सैनाई हो मेरे बनारस के तो रोम रोम से गीत, संगीत और कला जरती है यहां गंगा के घाटों पर कितनी ही कलाएं विक्सित हुई है ग्यान सिखर तक पहुचा है और मानवता से जुड़े कितने गंबीर, चिंतन इस मिट्टी में हुए है और इसलिए बनारस गीत, संगीत का धर्म, अध्यात्व का ज्यान, विज्यान का एक बहुत बड़ा ग्लोबल सेंटर बन सकता है साथियों, बहुत धिक बिमर्शों के लिए, बड़ी सेमिनार्स और कल्चरल इवेंट्स के लिए बनारस अपने आप में एक आइडियल लोकेशन है देश विदेश से लोग यहां आना चाहते हैं यहां रुकना चाहते हैं ऐसे में अगर यहां इसी तरह की इवेंट्स के लिए सुवीधा मिलेगी इंफास्ट्रक्चर होगा तो स्वाभविक हैं बड़ी संख्या में कला जगत के लोग बनारस को प्रात्फिक्ता देंगे रुद्राक्ष इनी संभावनाओं को आने वाले दिनों में साकार करेगा देश विदेश से कल्चरल एक्षेंज का एक सेंटर बनेगा उधान के तोर पर बनारस में जो कभी संभेलन होते हैं उनके फैन पूरे देश में और दुनिया में हैं आने वाले समय में इन कभी संभनोनों को भैश्विक पारुक में इस सेंटर में आयोजित किया जा सकता है यहां बारास सो लोगों के बैठने की व्यवस्ता के साथ सभागार और सम्मेलन केंदर भी है पारकिंग सुभीदा भी है और दिव्यांग जन के लिए भी विशेश इंतजाम है इसी तरह पिछले छे साथ सालों में बारास के हेंडिकाप और सिल्प को भी प्रमोट करने मजबूत करने की दिशा में काफी काम हुआ है इससे बनारसी सिल्क और बनारसी शिल्प को फिर से नई पहचान मिल रही है यहां वैपारिक गतिवाजिया भी बढ़ रही है रुदराक्ष इन गतिवीदियों को भी बढ़ाने में बदद करेगा इस इंफ्रासेक्टर का कई तरसे बिजनेस एक्टिविटीज में इस्तिवाल किया जा सकता है तातियों भगवान विश्वनात ने तो खुदी कहा है सरवक्षेत्रेशू भुपुष्थे काशिक्षेत्रम चमेवपु हुँ हर्थार काशिक्षेत्र ही मेरा सुरूब है काशि तो साक्षा चीवी है अब जब पिछले साथ सालों में इतनी सारी विकास परियोजनाओं से काशिका स्रंगार हो रहा है तो इस स्रंगार बिना रुद्राश को कैसे पूरा हो सकता था अब जब ये रुद्राक्ष काशी ने धारन कर लिया है तो काशी का विकास और ज्यादा चमकेगा और ज्यादा काशी की शोभा बड़ेगी अब ये काशी वाश्वा की जिम्मेदारी है मैं आप सबसे विशेश आगरभी करता हूँ कि रुद्राक्ष की शक्ति का पूरा उप्योग आपको करना है काशी के सांस्क्रितिक सौंदर्य को काशी की प्रतिभावों को इस सेंटर से जोड़ना है आप जब इस दिशा में काम करेंगे तो आप काशी के साथ पूरे देश को और दुनिया को भी जोड़ेंगे जैसे जैसे ये सेंटर सक्रिय होगा इसके जरिये भाराज जपान के रिस्तों में उस रिस्तों को भी दुनिया में एक नई पहचान मिलेगी मुझे पुरा विस्वास है महदेव के आशिरवात से आने वाले दिनों में ये सेंटर काशी के एक नई पहचान बनेगा कासी के विकास को नई गती देगा इनी शुब कामराओं के साथ मैं अपनी बात को समाप्त करता हूँ मैं फिर एक बार जपान सरकार का, जपान के प्रधान मंत्री जी का विशेश रुप से आभार व्यक्त करता हूँ और बाबा को यही प्रार्शना करता हूँ आप स्वक्त को स्वस्त रखें कुछ रखें सजग रखें और कोरोना के सारे प्रोटोकॉल का पालन करनी की आदत बनाये रखें आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद हर हर महादेश दन्यवाद नमस्ते मैं हूँ मिनाक्षी जोशी वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्स्ट्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ